हेलो, मैं Preeti easy to cook से आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही जल्दी बनने वाली आलू मटर की चाट बनाना बताऊंगी। अक्सर जब आजकल जबकि हम बाहर नहीं जा सकते हैं, बाहर का नहीं खा सकते हैं, तो इस तरह की चाट आप बहुत आसानी से बना सकते हैं और ये बहुत ही बढ़िया लगती है। इसको मैं दो तरह से बनाऊँगी, माइक्रोवेव में भी और साथ ही जो हम सिंपली रोटी तवे पर भी इसको बना सकते हैं। तो आइए अब हम चाट बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने करीब ये पाँच छः आलू लिए थे, जिनको पहले से बॉईल कर लिया था। उसके बाद उनको छीलकर इस तरीके से पीसीस में काट कर तैयार कर लिया है। साथ ही हमने सफल की मटर ली है, जिसको करीब दो मिनट के लिए बॉईल कर लिया था। सभी चीज़ें हमारी ठंडी हैं। साथ ही हम अरारोट लेंगे बड़े चम्मच, साथ ही लाल मिर्च पाउडर, नमक और ऑयल। अब जो बड़े बाउल में हमने आलू कर रखे थे, आलू हमारे ठंडे होने चाहिए, यानी पहले से उबले होने चाहिए। अब उसमें हमने नमक डाला, थोड़ा सा देगी मिर्च, मटर और आलू दोनों में ही हम इस चीज़ को डालेंगे। साथ ही अब इसमें जो है वो हम अरारोट डालेंगे, जो इसको थोड़ा क्रिस्पीनेस देगा। आप देखिएगा कितनी जल्दी हम ये चाट बना लेते हैं और बहुत ही इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। इसको कितनी आप चाहें तो बहुत ही कम ऑयल में भी बना सकते हैं। अच्छे से हमने इसको मटर में और आलू में मिक्स कर दिया। अब थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे। देखिए दो चम्मच ऑयल मैंने आलू में डाला है और थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे मटर में। आप अच्छे से ऑयल को भी मिक्स कर देंगे दोनों चीज़ों में। तो यानी हमारे आलू और मटर अब दोनों जो हैं वो सिकने के लिए तैयार हैं। अभी माइक्रोवेव सेफ ट्रे ली, उसको हमने पहले ग्रीस कर लिया और ग्रीस करने के बाद अब हम इस पर जो मटर और आलू है वो उसको स्प्रेड करेंगे। बीच में हम मटर को रखेंगे, क्योंकि जो माइक्रोवेव में है हम इसको ग्रिल करेंगे तो वो साइड्स में हम थोड़े बड़े पीसेस रखेंगे तो अच्छे से कुकिंग होती है, क्योंकि हीट जो है वो साइड में ज़्यादा होती है। अब इस पर चारों तरफ हम इसमें आलू को लगा देंगे। तो आप देखिएगा बहुत जल्दी, बहुत अच्छी तरह से, बहुत ही टेस्टी हमारी चाट बनती है, एकदम बढ़िया करारे हो जाते हैं। थोड़े से आलू और मटर हमने छोड़ दिए, जिसको मैं रोटी तवे पर बनाऊंगी। अब माइक्रोवेव में हाई रैक रखी, उसके ऊपर हमने ट्रे रखा और उसके बाद हम ग्रिल मोड पर 10 मिनट का हम टाइमर लगाएंगे। तो माइक्रोवेव में करीब ये 20 मिनट भी कभी लग जाते हैं। आप जितना क्रिस्पी चाहते हैं उस हिसाब से देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, इसको बाहर निकाला, थोड़ा सा इसको हमने दोबारा से पलट दिया। आलू को पलट देंगे, जो बड़े पीसीज हैं उनको हम पलट देंगे ताकि दूसरी साइड से भी सिक जाए। और पलटने के बाद इसको हम हम दोबारा के लिए करीब 10 मिनट के लिए रखेंगे। कई बार ये पूरा 10 मिनट और लगाने पर ही अच्छे से सिक जाएंगे, वरना आप थोड़ा सा टाइमर और भी लगा सकते हैं। तो देखिए 10 मिनट मैंने और लगाया, ये हमारे बिल्कुल तैयार हैं। इसको बाहर निकाल लिया ट्रे को। अब इसके ऊपर हम मसाला डालेंगे। थोड़ा सा हमने नमक डाला, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाला, अब चाट मसाला डालेंगे। तो इतनी बढ़िया, बहुत ही जल्दी चाट बन जाती है। आप देखिए ऑयल भी कितना कम लगा और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। थोड़ी सी हरी मिर्च काट के डाली।
ऊपर से थोड़ा सा हम जो है वो नींबू डाल देंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी झटपट आलू मटर की चाट तैयार है। अभी मेरा रोटी तवा है, उस पर ही रेगुलर जिस पर हम रोटी बनाते हैं, हल्का सा ही थोड़ा सा गहरा है। इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला हमने एक चम्मच। अब उसके ऊपर ये जो बचे हुए आलू हैं उसको डाल दिया। और इसको हम धीमी धीमी गैस पर जिस तरीके से हम टिक्की सेकते हैं, कुछ उसी तरीके से हम इसको सेकेंगे। शुरू में हल्का सा चिपक सकता है, पर थोड़ा फिर धीरे धीरे ये हट जाएगा। तो देखिए अब इसको हम हल्के हाथ से इसको पलट लेंगे। तो करीब ये सात आठ मिनट में या दस मिनट में हमारे आलू बहुत बढ़िया क्रिस्पी हो जाते हैं। अभी आलू थोड़े थोड़े हमारे होने लगे हैं। अब इस पर हम जो है वो मटर भी डाल देंगे। साइड में हम इसे मटर डाल देंगे। तो आप देखिएगा कितनी बढ़िया ये हमारी चाट बनती है। मटर भी एकदम बढ़िया करारी हो जाती है और गर्मा गर्म इसको सर्व करें, खाएँ तो बहुत अच्छी लगती है। इस तरह से मैं सिंपल सिंपल रेसिपीज़ आपको बताती रहती हूँ। तो ये चाट हमारी एकदम तैयार है। अब इसके ऊपर हम उसी तरीके से इसमें भी मसाला डाल देंगे। थोड़ा सा नमक है, लाल मिर्च है, चाट मसाला है, हरी मिर्च है। तो देखिए दोनों तरीके से कितनी बढ़िया और कितनी जल्दी हमारी ये चाट तैयार है। और इसको बच्चे भी सब बहुत रेलिश करेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट हमें कुछ नहीं चाहिए, दो चीज़ों से बन गई। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें। हम इसी तरीके से नई नई रेसिपीज़ के साथ मिलते रहेंगे। Thank you.